नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel. ये daily Indian Express current affairs series में मैंने शुरुआत की थी नवंबर से लेके अब तक हमने Economy के जितने Current Affairs पढ़े हैं उसमें से मैंने प्रैक्टिस के लिए 10 MCQ बनाए हैं और इसकी टेस्ट होगी इस रविवार यानी सेवनटीन्थ जनवरी को, जिधर मेरे Economy के 10 प्रश्न जो MCQ भी मैंने सेट किए उसके वीडियो सॉल्यूशन भी मैंने बनाए। उसी तरह History, Geography, Polity, Environment के अलग अलग Unacademy educators उन्होंने अपने प्रश्न बनाए। तो कुल मिलाकर there are 60 General Studies questions 45 minutes में सॉल्व करने। ऐसी ये Unacademy CSC combat series जिसको मैं कहता हूँ पबजी कॉम्बैट, हर दो दो हफ्ते पर होती है। तो 17 तारीख जनवरी को भी है और उसके बाद थर्टी फर्स्ट जनवरी को भी दूसरा राउंड है। रविवार को सुबह 11 बजे Unacademy की ऐप में ये आप पार्टिसिपेट करें। अगर आप ये लाइव पार्टिसिपेट करेंगे 11 बजे और रैंकिंग में आपका आगे नंबर आएगा तो आपको अमेज़ॉन से गिफ्ट वाउचर मिल सकते हैं। और इसका फ़ायदा क्या है, वो जो भी बैलेंस आपके अमेज़ॉन पे अकाउंट में ऐड होता है तो फिर मोबाइल रिचार्ज करना, electricity bill, many such utilities. तो ये Unacademy UPSC PUBG combat खेलो, रोमन साइनी अमेज़ॉन गिफ्ट वाउचर जीत लो योजना की रजिस्ट्रेशन लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाली है और उसे अनलॉक करने के लिए आप फ्री कोड यूज़ करें Mrunal.org। खैर आज के मेन मुद्दे पे आते हैं। जनवरी सिक्सटीन्थ शनिवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्ज़ाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। पेज वन पर आज कुछ भी काम का नहीं है। वही कोरोना वैक्सीनेशन और किसान आंदोलन की चर्चाएं जारी हैं। अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने 5 लाख रुपए का चेक डोनेट किया, लेकिन एग्ज़ाम में ये सब काम का नहीं। ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल यानी BARC, ये एक ऐसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जो सब टेलीविज़न शो के TRP पॉइंट्स दिखाती है। तो जिसका TRP बेहतर है मतलब ज़्यादा व्यूअर्स उसको देखते हैं। इससे चैनल के मालिक को फ़ायदा होता है कि वो ऐसा डेटा दिखाकर अलग-अलग कंपनियों से ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट स्लॉट्स ले सकता है और उसमें ज़्यादा पैसा भी चार्ज कर सकता है कि 60 सेकंड का है तो 60 लाख रुपीस दो या कुछ। तो ये जो TRP डेटा कलेक्ट करते थे उसमें कुछ स्कैम धांधली हो रही थी, उसको BARC के कुछ ऑफिशियल मैनिपुलेट कर रहे थे। अर्नब गोस्वामी ने उनसे व्हाट्सएप में कुछ कहा था, ऐसी सब कंट्रोवर्सी और उसके सब मैसेजेस लीक हुए, ऐसी बड़ी खबर। अपने लिए कुछ काम का नहीं। एक ज़माने में एक महिला नीरा राडिया, वो भी टू जी स्कैम के बाद अलग-अलग मीडिया हाउस के साथ उसकी भी ऐसी कुछ फ़ोन रिकॉर्डिंग्स बाहर आई थी। तो कौन सा UPSC ने प्रश्न पूछ लिया, कुछ नहीं पूछा। तो ये सब इस तरह की सत्ता के गलियारों में क्या कांड हुए, काम का नहीं, आगे बढ़ो। गुजरात राज्य में 1991 में एक कानून बना था जिसको कहा जाता है Disturbed Areas Act, अशांत विस्तार या अशांत इलाका कानून।
अगर राज्य सरकार किसी एक पर्टिकुलर सिटी या उसके किसी एरिया को कह दे कि ये अशांत इलाका है, तो फिर वहाँ पर जो district collector यानी IAS ऑफिसर है उसको एक्स्ट्रा पावर मिलते हैं कि उस इलाके में कोई भी व्यक्ति अपना मकान बेचना चाहता है तो उसने सबसे पहले ये district collector, DM, IAS officer से अनुमति लेनी पड़ती है। और ऐसा केस जहाँ पर मान लीजिए Hindu व्यक्ति अपना मकान मुस्लिम को बेचना चाहता है या मुस्लिम व्यक्ति अपना मकान Hindu को बेचना चाहता है, तो उस केस में वो शायद अनुमति न भी दे क्योंकि ये अशांत इलाका है। क्योंकि अशांत इलाका मतलब ऐसा एरिया जहाँ पर ये Hindu मुस्लिम और communal तनाव बहुत ज़्यादा है, तो राज्य सरकार उसको अशांत इलाका घोषित करती है। हाँ, तो इसमें हमारे लिए काम का क्या है? जब हम बात करते हैं सेक्युलरिज्म की, तो न्यूज़पेपर कॉलम के हिसाब से तुरंत एक ही शब्द दिमाग में आता है, लव जिहाद, लव जिहाद, या फिर कि काउ विजिलांटिज्म। उसके अलावा भी बहुत सारे और एंगल अलग-अलग राज्यों में चलते हैं, जैसा ये एक है राइट टू सेल प्रॉपर्टी, लेकिन ये भी एब्सोल्यूट राइट नहीं है। आप मन चाहे उस व्यक्ति को अपना मकान नहीं बेच सकते क्योंकि ये कानून है ऐसा। उसमें भी फिर करप्शन और बेनामी ट्रांजैक्शन के एंगल कि असल में दूसरे धर्म का व्यक्ति हो लेकिन किसी और के नाम पे मकान खरीद ले, या फिर कि ये कलेक्टर को पैसा खिलाया जाए और अनुमति ली जाए, वगैरह वगैरह। याद कीजिए ये DM, कलेक्टर, IAS ऑफिसर के और क्या-क्या पावर हमने नवंबर से लेके अब तक पढ़े हैं। लैंड ग्रैबिंग, ज़मीन हड़पना, वो खोसला का घोंसला टाइप का कोई केस हो तो उसमें भी उसको पावर है कि वो इंसाफ दिला सकता है। क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सीआरपीसी, उसमें भी उसे पावर है कि जो हैबिचुअल ऑफेंडर या कोई प्रोटेस्टर या रायोटर, उससे वो एडवांस में कि मुझे बॉन्ड में 10 लाख 20 लाख रुपए का बॉन्ड भर के दो कि तुम कोई दंगा नहीं करोगे या तुम ये किसान आंदोलन मेरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं करोगे। तो ऐसे बहुत सारे पावर आप न्यूज़पेपर देखते रहें, आपको मिलते जाएंगे। ऑफकोर्स आप ये इंटरनेट सर्च करें या लक्ष्मीकांत की वो गवर्नेंस इन इंडिया किताब पढ़े, what are the powers of district magistrate, तो उसमें तो रटे रटाई चीज़ें मिलती हैं, ठीक है, लैंड रेवेन्यू और डिजास्टर मैनेजमेंट और इलेक्शन ड्यूटी और प्रोटोकॉल ड्यूटी, उसके अलावा भी और 25 किस्म के पावर होते हैं। ये आप धीरे धीरे पढ़ेंगे, आपके दिमाग में विजन डेवलप होगी कि असल में ये IAS ऑफिसर उसकी काम क्या होती है। तो जब इंटरव्यू में पूछा जाए why do you want to join this service, you can give some better quality answer. कल मैं आपको बता रहा था कि मैं दिल्ली वाली एडिशन पढ़ना पसंद नहीं करता, स्टेट स्पेसिफिक एडिशन पसंद करता हूँ। इसका ये भी एक कारण है, दिल्ली की एडिशन आप पढ़े तो वही उधर की उनके म्यूनिसिपल में डेंगू के केस बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं, ऐसी छिटपुट समाचार आती है। तो ये जो स्टेट स्पेसिफिक एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ पर ये IAS, IPS, forest services, panchayat के चुनाव, स्टेट के चुनाव, स्टेट से राज्यसभा के चुनाव, उधर हॉर्स ट्रेडिंग से लेके बहुत सारी ऐसी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन, वो सब आपकी जो विजन डेवलप होनी चाहिए कि ये एडमिनिस्ट्रेशन क्या है और उसमें आप क्या भूमिका अदा करने वाले हैं, इट हेल्प्स यू. सिवाय कि आप दिल्ली में रहते हो तो दिल्ली एडिशन पढ़नी चाहिए, नहीं रहते तो फिर अपने स्टेट स्पेसिफिक एडिशन पढ़ना प्रीफर करना चाहिए। तो ये था पेज वन। आगे बढ़ो पेज टू अनुसंधान में, तो वो हमने देख लिया। पेज थ्री स्टेट स्पेसिफिक समाचार में कुछ नहीं आज। पेज फोर में भी आज कुछ नहीं। पेज फाइव बड़ा सा विज्ञापन है। पेज सिक्स राशि भविष्य काम का नहीं। पेज सेवन में भी बड़ा सा विज्ञापन काम का नहीं। पेज एट में भी विज्ञापन, वो भी काम का नहीं। यानी आज इंडियन एक्स पेज नाइन उसमें भी विज्ञापन है, काम का नहीं। तो मित्रों ये ट्वेंटी पेज का अखबार आज डाला है, उसमें पहले दस पेज में तो हमने पढ़ा कुछ काम का नहीं। ये तो मारपीट के एक हमने वो लैंड ग्रैबिंग वाला ये और डिस्टर्ब एरिया के बारे में पढ़ा, अदरवाइज नथिंग। ये विज्ञापन एक्सप्रेस है आज, इंडियन एक्सप्रेस नहीं। सीधा हम आगे बढ़े पेज टेन कॉलम्स। सबसे पहले लेफ्ट लेफ्ट साइड पर दो दो पैराग्राफ के छोटे कॉलम, उसमें एक की वैक्सीनेशन होने वाला है लेकिन उसमें कुछ खास काम का नहीं। ट्रंप के इम्पीचमेंट के बारे में वो भी कुछ खास काम का नहीं। कुछ दिनों पहले मैंने आपको बताया था साउथ कोरिया में पॉपुलेशन डिक्लाइन कर रही है, आबादी उनकी कम हो रही है। उसके जो कारण थे कि वहाँ लोग शादियाँ कम करते हैं और शादी भी करते हैं तो बच्चे पैदा कम करते हैं। उसी के कैरी फॉरवर्ड में पता चला कि साउथ कोरिया की कोई सरकारी संस्था ने ऐसा नोटिफिकेशन जारी किया है कि प्रेग्नेंट महिला ने भी घर का सब काम करना चाहिए, उसने ये सुनिश्चित करना चाहिए, शी मस्ट इंश्योर कि फ्रिज में सब खाना रखा है और घर एकदम साफ़ सुथरा है, और वो जब डिलीवरी के लिए भी जाए और घर में दूसरे बच्चे हैं तो उनके देखभाल के लिए आया का वो इंतज़ाम करके जाए वगैरह, मतलब सब कुछ उसी ने करना है, हस्बैंड की तो जैसे कोई जिम्मेदारी नहीं। तो ऐसी जो पैट्रियार्कियल माइंडसेट है, पितृसत्तात्मक मानसिकता साउथ कोरियन समाज की, उसके चलते वहाँ बहुत सारी नई पढ़ी लिखी लड़कियाँ वो शादी करना और बच्चे पैदा करना पसंद नहीं करती, जिसके चलते साउथ कोरिया की आबादी कम हो रही है, ऐसा कॉलम। ये चीज़ हमारे लिए एक दो लाइन में पता होना चाहिए कि उधर पॉपुलेशन कम हो रही है और भारत में हमें वो सब फैक्ट्रियाँ शिफ्ट हो जाए तब तक काफ़ी है। इधर की वहाँ की समाज में कितना पैट्रियार्की है फ़ायदा नहीं। अगर आप सोचे कि ये वाले मैं सब एग्जाम्पल केस स्टडी के रूप में या कहीं पर कोट करूँगा, लेकिन ये इतने ज़्यादा फेमस नहीं कि जो पेपर आपका चेक कर रहा है वो प्रोफेसर ने इसको पढ़ा हो या पढ़ के उसको मतलब वो क्लिक हो जाए कि यही बेस्ट चीज़ है, क्योंकि उसके अलावा उसके दिमाग में बहुत कुछ भारत के ही प्रॉब्लम चल रहे होंगे कि वो महिलाओं का भारत के इधर प्रॉब्लम वो क्यों नहीं लिखा आपने पहले। तो ये बहुत ज़्यादा काम का नहीं, आगे बढ़ो। एक आध लाइन में जेनेरिक मेंशन कर सकते हैं कि भारत में पैट्रियार्की है, उसी तरह से सभी एशियन समाज में भी ये पाया जाता है, दैट इज़ सफिशेंट. फिर बड़े कॉलम में एक है वैक्सीनेशन के बारे में, हालांकि इसमें बात नहीं है। Ultra processed food, food processing मतलब खाद्य प्रसंस्करण, अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड मतलब बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग हो गया, जैसे सॉफ्ट ड्रिंक, जो ब्रेड बनाए जाते हैं, chips, ice cream, cake, instant noodle और बहुत सारी चीज़ें। पाया जाता है कि उसमें vitamin, mineral, carbohydrate, micronutrient, vitamin E, zinc, selenium, protein कुछ चीज़ होती है लेकिन पर्याप्त मात्रा में नहीं होती, या फिर कि वो जो फाइबर होने चाहिए वो ठीक से नहीं होते। परिणाम स्वरूप जो सही मात्रा में हर एक एलिमेंट और माइक्रोन्यूट्रिएंट का पोषण मिलना चाहिए वो मिल नहीं पाता। इसके चलते हमारी इम्यून सिस्टम बेहतर नहीं होती और हमें देशी नहीं विदेशी फाइजर की भी इंजेक्शन भी ठोक दिया जाए तो भी हो सकता है उसका कोई असर ही नहीं दिखे। तो चाहे वो गरीब घर के लोग हैं तो उनको अच्छा खाना नहीं मिलता तो स्वाभाविक है उनके शरीर में ये सब नहीं होगा। लेकिन पॉश फैमिली, उसमें भी जो बच्चे हैं वो पूरा दिन यही आइसक्रीम और इंस्टेंट नूडल्स पे ज़िंदा हैं, तो उनके ऊपर भी वैक्सीनेशन के बाद कोई असर न दिखे ऐसी चिंता। इसलिए कॉलम में सजेस्ट किया है कि अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड पर ज़्यादा टैक्स लगाना चाहिए। और जैसे तंबाकू के उत्पाद पर आप जानते हैं कि उसका विज्ञापन नहीं दे सकते या विज्ञापन देते हैं तो भी नीचे लिखना पड़ता है कि वो सब सेहत के लिए हानिकारक है, तो ऐसा ये सब सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह में लिखना चाहिए। कुछ ऐसे भी देश हैं जहाँ पर ये कोका कोला वगैरह पर एडिशनल टैक्स लगता है, सोडा टैक्स, क्योंकि वो पाया जाता है उससे आपका ओबेसिटी, मेदस्विता, फटे वजन बढ़ जाता है और स्वास्थ्य को नुकसान होता है वगैरह। तो जब आप बात करते हैं माल न्यूट्रिशन, तो उसमें सिर्फ गरीबों की बात करें तो साथ ही साथ अमीरों की भी बात करनी चाहिए कि वो भी ऐसा अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड खाते हैं तो शरीर में विटामिन, जिंक, सेलेनियम, प्रोटीन वगैरह कम रहता है, which creates new set of problems. उसी तरह एनीमिया, यानी रक्त में वो जो हीमोग्लोबिन और आयरन कंटेंट होना चाहिए वो कम होता है, जिसके चलते व्यक्ति बहुत जल्दी थक जाता है, सांस फूल जाती है। तो ये एनीमिया सिर्फ गरीब महिलाओं में है ऐसा नहीं, अमीर महिलाओं में भी पाया जाता है, क्योंकि ये डाइट और फैशन के चक्कर में वो भी ये सब ऐसी चीज़ें खाकर या हेल्दी खाना नहीं खाकर कि मुझे डाइट करना है, they also remain malnourished. So that is one column. Second column, C Uday Bhaskar, उन्होंने ये लिखा है कि 26 जनवरी की परेड इस साल हमने नहीं करनी चाहिए। उसके दो कारण। ये 26 जनवरी की जो परेड की सब सिक्योरिटी इंतजाम, जितने वो टैबलू और आर्म फोर्सेस को लाना पड़ता है, कुल मिलाकर 300 से 500 करोड़ का खर्च आता है। कोरोना के चलते वैसे भी सरकार को इनकम टैक्स, जीएसटी वगैरह में पैसा कम आ रहा है, तो ये 500 करोड़ हमने खर्च नहीं करने चाहिए, एक बात। और दूसरा, ये सब परेड करवाई जाएगी तो उसमें जितने सोल्जर आएंगे तो वो सब ज़्यादा क्राउड इकट्ठा हो गया तो कोरोना फैलने के भी चांस है। तो ये हो गया फेवर में आर्ग्यूमेंट। फिर अगेंस्ट में क्या होगा, नहीं वो कॉलोनियल ट्रेडिशन को हमने ब्रेक किया था और ये दिखाता है कि ये तो मतलब 26 जनवरी उसको हम कैसे न मनाएं वगैरह। तो सोचिए वो एथिक्स पेपर 4 के लिए सोचने की मसला, और आर्मी नेवी एयरफोर्स में ऑफिसर बनने के लिए वो कंबाइंड डिफेंस सर्विस की रिटन एग्जाम आप पास करें, फिर SSB इंटरव्यू होते हैं, उसमें ये सब होता है, ग्रुप डिस्कशन, वहाँ पर ये सब चीज़ें पूछ सकते हैं, तो आपके पास मुद्दे रेडी कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए। कोरोना में ही आगे बढ़ते हुए पेज 11 पे एक कॉलम है हर्ड इम्यूनिटी। हर्ड इम्यूनिटी मतलब किसी एक देश के ज़्यादातर लोग या तो उनको कोरोना हो जाए और उससे वो रिकवर हो जाए, या फिर कि उन सभी को वैक्सीनेशन, टीकाकरण कर दिया जाए। तो फिर ये होगा, समझिए 70% आबादी वो एक बार कोरोना हो गया और उस, उनके शरीर में वो सारी एंटीबॉडी और इम्यूनिटी डेवलप हो गई, या वैक्सीन उनको मिल गया और वो इम्यूनिटी डेवलप हो गई, तो बाकी 30% को भले वैक्सीन न भी मिला हो या भले उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर भी हो, फिर भी उनको कोरोना नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक से दूसरे में जो फैलता है वो पूरी साइकिल ही ब्रेक हो जाएगी। तो इस कंसेप्ट को कहा जाता है हर्ड इम्यूनिटी। ये इंडियन एक्सप्रेस में सुरजीत भल्ला ने सब आंकड़े दिखाकर ऐसा प्रिडिक्ट किया है कि जून 2021 तक भारत में हर्ड इम्यूनिटी हो जानी चाहिए। पेज 11 पर दूसरी कॉलम है कॉपीराइट के बारे में। पता चला साइंस हब और लिबजन, ये ऐसी ऑनलाइन वेबसाइट है जहाँ से ई बुक्स और साइंटिफिक रिसर्च पेपर व्यक्ति डाउनलोड कर सकता है। वो सब पायरेसी टॉरेंट टाइप की चीज़ चलती होगी। इसके खिलाफ अमेरिका, नीदरलैंड और कुछ देश के जो असल में जो पब्लिशिंग हाउसेस है उन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में फरियाद की है कि आप इन सब के सर्वर और उसकी भारत में एक्सेस बंद करवाइए। उसके काउंटर में भारत के ही कुछ स्टूडेंट्स और रिसर्चर ने भी दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन डाली है कि इसको बंद मत करवाइए, क्योंकि गरीब देश के बच्चे ये सब बहुत महंगे महंगे सब्सक्रिप्शन और बुक्स नहीं खरीद सकते। तो ये केस चल रहा है, उसके बारे में सब चर्चा। मित्रों, ऐसा ही एक केस पहले भी हुआ था। आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं तो वहाँ प्रोफेसर आपको पहले दिन लिस्ट लिखवा देता है कि ये ये बुक से इतने इतने चैप्टर आपने देखने हैं, लेकिन असल में वो सारे बुक्स आप खरीदने जाओ तो वो तो हज़ारों रुपए के आते हैं। तो सोल्यूशन क्या है, उन सब बुक के उतने इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की जेरोक्स निकाल के उसका स्टडी पैक बना दो। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के सामने ऐसे बहुत सारे फोटोकॉपी सेंटर, वो ऑक्सफोर्ड का कोर्स पैक या ये बी ए Economics का कोर्स पैक वो बेचते थे। तो उसको अलाउ करना चाहिए नहीं करना चाहिए, फिर कॉपीराइट में फेयर यूज़ क्या है एजुकेशन पर्पज़ के लिए, उसको किस एक्सटेंट तक अलाउ करे वगैरह चर्चा हुई थी। खैर अभी ये केस चल रहा है तो वापस वो सब आएगा, बट अल्टीमेटली जो फाइनल वर्डिक्ट आए तो हम लोग उस वक्त पर उसको तैयार करेंगे। रेलेवेंस किधर, मेंस पेपर टू में वो पॉलिसीज़ रिलेटेड टू एजुकेशन और पेपर थ्री में भी वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट और साइंस वगैरह की बात है। पेज इलेवन पर तीसरा कॉलम है बैंकिंग सेक्टर। साल 2014 में RBI की एक पीजे नायक कमेटी ने सजेस्ट किया था कि भारत सरकार बैंक इन्वेस्टमेंट कंपनी यानी बीआईसी नाम की एक नई संस्था बनाए और भारत सरकार के पास ये Punjab national bank, SBI, bank of Baroda जैसी अलग-अलग जितनी पब्लिक सेक्टर बैंक, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक या जिसे हम कहें सरकारी बैंक के शेयर्स हैं, वो सारे ही शेयर्स ये बैंक इन्वेस्टमेंट कंपनी को ट्रांसफ़र कर दे, ताकि वो संस्था उसके नीचे ये सब सब्सिडियरी कंपनी बन जाए तो वो प्रोफेशनल तरीके से उन सब का संचालन करे। और ये मंत्री लोग जो सीधा दखल देते हैं कि कोई सरकारी बैंक के मैनेजर को फ़ोन कर दिया मेरे आदमी का लोन पास कर दो और फिर non performing asset bad loan बढ़ जाता है, वो सब की प्रॉब्लम थोड़ी कम हो। और दूसरा, ये बीआईसी नाम की संस्था के पास सारे सरकारी बैंकों के शेयर्स रहेंगे तो उसमें से डिसइन्वेस्टमेंट, विनिवेश या प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण, जैसे कि वो एक सरकारी आईडीबीआई नाम की बैंक को बेचा गया, वो सब काम और बेहतरी से हो सकते हैं। तो कुछ एक्सपर्ट की ऐसा होना चाहिए या नए Budget में ऐसा प्रपोज करना चाहिए। भाई मैंने आगे भी बताया था, हमें Budget से क्या उम्मीदें हैं वो कुछ काम का नहीं, सरकार को Budget पास होने दो, उसके बाद UPSC जो पास हुआ है ऐसे Budget से प्रश्न पूछती है, not from your budgetary expectations. So that was page eleven. उसके बाद चले पेज ट्वेल्व। अदानी को छः अलग अलग एयरपोर्ट की कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, उसके बारे में कंट्रोवर्सी काम की नहीं, एक लाइन में पढ़ना था, कल हमने पढ़ लिया था। गांधी जी ने अपने सबसे छोटे बेटे को लेटर जो लिखे थे उसको रिलीज़ किया जाए, लेकिन अब कुछ काम का नहीं। पेज थर्टीन में भी एडवर्टाइजमेंट। पेज फोर्टीन कल जो आर्मी दिवस था तो जनरल एम एम नरवाने ने जो स्पीच दी थी उसके सब सारांश, लेकिन कुछ उसमें एग्ज़ाम के लिए जाने लायक नहीं। फिर याद करो ब्यूरोक्रेटिक एपैथी, स्पेशल ओलंपिक्स, वो विकलांगों का अलग ओलंपिक, उसमें एक राजवीर सिंह नाम का पंजाब का लड़का जो जीता था, लेकिन फिर सरकार ने उसको टाइम पर पैसा रिलीज़ नहीं किया, मर गया। अब राज्य सरकार बोल रही है कि उसको फैमिली को पाँच लाख रुपए देंगे, तो उसके पिता कह रहे हैं अब मेरा बेटा मर गया, अब ये पैसों का अब क्या फ़ायदा। दूसरे समाचार स्वच्छ भारत मिशन के बारे में। अब जानते हैं स्वच्छ भारत मिशन का ऑब्जेक्टिव था सेकंड अक्टूबर 2019 को पूरे भारत को खुले में शौच से मुक्त ओपन डेफिकेशन फ्री करना था। अब इस चक्कर में सब जगह टॉयलेट बनाए जाए, टॉयलेट में से जो मलमूत्र होता है वो पाइपलाइन से अलग जगह जाए और उसका फिर वेस्ट मैनेजमेंट हो, ये सब पूरी इंजीनियरिंग प्रणाली बनाई जाती है। अगर कोई मैदानी प्रदेश है, प्लेन एरिया जैसे हरियाणा पंजाब, वहाँ तो वो ठीक से काम कर सकता है, लेकिन जब आप हिमाचल उत्तराखंड ऐसे हिली टेरेन पहाड़ी इलाके में ऐसे सब पाइप फिट करेंगे, एक टैंक से दूसरे टैंक में जाएगा, और आप जानते हैं वहाँ पर लैंडस्लाइड, भूस्खलन, सेस्मिक एक्टिविटी, अर्थक्वेक, उसके चलते ऐसे जो भी इंटरनल पाइप होते हैं वो टूट जाते हैं और उसमें से वो गंदा पानी वो लीक होके ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर में भी चला जाता है, नदियों में चला जाता है, जिसके चलते वहाँ हिपेटाइटिस, डायरिया मतलब दस्त हो जाना, ये सब अलग-अलग प्रॉब्लम, जॉन्डिस, ऐसी बीमारियाँ भी बढ़ रही हैं। यानी कि जब हम बात करते हैं स्वच्छ भारत या इंजीनियरिंग सोल्यूशन, तो वो लोकलाइज्ड, डिसेंट्रलाइज्ड इलाके के अनुरूप होने चाहिए। पूरे भारत में देखो एक ही तरीके से काम हो तो वो चीज़ न तो एजुकेशन में अच्छी है न इंजीनियरिंग में अच्छी है। फिर यूनाइटेड नेशन के एक रिप्रेजेंटेटिव ने ये कहा कि भारत में कैदियों के मानवाधिकार, ह्यूमन राइट्स की अच्छे से रक्षा नहीं होती वगैरह। खैर मतलब जहाँ भारत का गंदा दिखता हो ऐसी कोई बहुत डिटेल में पढ़ने का एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से फ़ायदा नहीं। पेज 15 में सब स्टेट स्पेसिफिक समाचार। राजस्थान से एक भूतपूर्व नेता कमल महावीर प्रसाद मोरारका का देहांत हुआ, जो चंद्रशेखर प्राइम मिनिस्टर के ज़माने में मिनिस्टर ऑफ स्टेट, केंद्र सरकार के राज्य कक्षा के मंत्री थे। तो मतलब ये इतने हाई प्रोफाइल नहीं कि ये चीज़ हम पर्सन इन न्यूज़ में याद रखें। मृत्यु हुआ वो दुखद, लेकिन एग्जाम के लिए काम का नहीं। आगे बढ़ो। Kerala budget, Kerala state budget में कहा गया है कि गरीबों को सोलह सौ रुपये का पेंशन मिलेगा और लैपटॉप सब्सिडाइज रेट पर दिए जाएंगे वगैरह। खैर ये कुछ आगे बढ़ो। पेज सिक्सटीन एक्सप्लेन सीरीज़, एक है जल्लीकट्टू के बारे में, हालांकि वो तो हमने कल ही पढ़ लिया था। जल्लीकट्टू मतलब बुल टेमिंग स्पॉट, सांड को वश में करने का ये खेल होता है। अगर आपने वो बेकाबू सांड को वश में कर लिया तो आपको इनाम मिलेगा, और आप नहीं कर पाए तो वो सांड का जो मालिक है उसको इनाम मिलेगा। ऐसा तमिलनाडु का खेल है। पैरेलली कर्नाटक में बफेलो रेस होती है, मतलब भैंसे की दौड़। तो एनिमल राइट्स ग्रुप पीटा और दूसरे सब लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ याचिका दायर की थी। तो सामने इन राज्य सरकारों ने ऐसे कानून पास किए कि नहीं ये तो हमारे कल्चर को प्रोटेक्ट करने के लिए ज़रूरी है, और वो अपने मूलभूत अधिकार आर्टिकल 29(1 में लिखा है कि भारत के सब सिटीजन अपने डिस्टिंक्ट लैंग्वेज, स्क्रिप्ट और कल्चर को प्रोटेक्ट करने का, प्रिजर्व करने का उनको अधिकार है, तो ये भी हमारा कल्चर है। और फिर उसकी आगे जजमेंट आना है, बाकी है, पूरी लंबी चौड़ी सीरीज़ बनाई है। बेसिक आइडिया तो हमने कल ही ले लिया था, आगे बढ़ो। उसी तरह कुछ दिनों पहले हमने पढ़ा था ये हुबारा बस्टार्ड पक्षी के बारे में, जो एशिया, मिडल ईस्ट, अफ्रीका में पाया जाता है। इसी प्रजाति से जुड़ा हुआ एक भारत में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पाया जाता है। एक ज़माने में पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने इसके शिकार पे प्रतिबंध लगाया था, लेकिन सरकार ने पिटीशन दायर की पहला कि ये जो दुबई के शेख आते हैं वो हमें ढेर सारा पैसा देते हैं तो आर्थिक विकास के लिए ज़रूरी, और दूसरा अगर हम इसको मनाही कर देंगे तो वो दुबई और सऊदी के शेख नाराज़ हो जाएंगे, तो हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशन में समस्या आएगी। तो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने ठीक है इसको हटा दो। एनीवेज वो तो हमने पहले भी पढ़ लिया था, आगे बढ़ो। पेज 16 पर तीसरी एक्सप्लेन सीरीज़ की अगर आप डिप्रेशन यानी अवसाद से जूझ रहे हैं तो वैक्सीन का इंजेक्शन आपको लगा है तो भी असर नहीं दिखाएगा। कि ये तो अब ऐसी स्टडी तो आती जाती रहती। ऐसी एक और है, अगर आप ज़ॉम्बी फिल्म देखेंगे तो कोरोना पेंडेमिक के सामने आप ज़्यादा इमोशनली प्रिपेयर्ड हो जाएंगे, आपका मानसिक और संवेदनात्मक रूप से आपकी शक्तियाँ और बढ़ जाएंगी कि हाँ ये ज़ॉम्बी मूवी देख के अब, अब कोरोना हो रहा है, मुझे इसकी कोई चिंता नहीं। भाई ये क्या एग्ज़ाम के लिए काम का है? मित्रों, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं, ये सब फिल्में देखना और वेब सीरीज़ देखना ये वक्त की बर्बादी है। आप फिल्म देखते हैं 2 घंटे और फिर आपके दिमाग में उसकी स्टोरी चलती है कि अगर मैं हीरो होता तो मैं ऐसा करता, करके आधा घंटा और आप मेंटल हैंगओवर में रहते हैं। और उसके बाद भी ये आपने कान में हेडफोन लगा के रखे हो 2 घंटे, आँख से आप देख रहे हैं तो आँख और कान में वो ऐसा जो दर्द आ जाता है कि उसके चलते फिर आप और 20-30 मिनट पढ़ नहीं पाएंगे। So you are actually wasting some 3-4 hours into this. उसी तरह वेब सीरीज़ में 8 एपिसोड हो और ये वेब सीरीज़ ऐसे बनाते हैं कि हर एपिसोड के अंत में होता है क्लिफ हैंगर, मतलब वो मरा होगा कि नहीं, वो पुलिस ने पकड़ा होगा कि नहीं, हमें उत्सुकता बढ़ जाए कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या हुआ हो। तो अब देखने बैठे और पूरे 8 घंटे 10 घंटे उसी में वेस्ट हो जाए। तो खुद से सेल्फ डिसिप्लिन आप कल्टीवेट कीजिए, ये सब चीज़ों से बचिए। ये टीवी शोज़, वेब सीरीज़ और फिल्में ये सस्ता नशा है आम जनता के लिए। आप नशा करना चाहते हैं तो कोई महंगी वाली चीज़ का करो कि मुझे IAS/IPS बनना है या मुझे बैंक का या मिलिट्री का ऑफिसर बनना है कि महीने में मेरी 50,000 या उससे ज़्यादा सैलरी हो, तो ये जो आपको नशा लगा वो महंगा नशा है और उसके लिए आप दिन रात तैयारी कीजिए। वैसे भी अब करीब 5.5 महीने ही बाकी है प्रीलिम को, तो ये सब में टाइम वेस्ट मत करो। आगे बढ़ो, पेज 17 विश्व समाचार में प्लेसेस इन न्यूज़, इंडोनेशिया का सुलेवासी आइलैंड, जहाँ पर कल हमने देखा था कि वो सुअर के केव पेंटिंग मिले जो दुनिया में सबसे पुराने, और आज वो ही इलाका सैड न्यूज़ में कि वहाँ पर भूकंप आया है। वैसे तो नेपाल में प्रचंड धमाल जारी है, लेकिन उसका जिक्र नहीं करते हुए आज इंडियन एक्सप्रेस ने लिखा है कि नेपाल ने भारत में बनाई गई कोविशील्ड वैक्सीन को अनुमति दी। वो सब ज-, इत-, इतना बारीक जनरल नॉलेज काम करने, आगे बढ़ो।
अमेरिका में वो सब कैपिटल में प्रदर्शन और इम्पीचमेंट और बिडेन के प्लान वगैरह कुछ काम का नहीं। 2020 में बहुत गर्मी पड़ी थी, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन काम का नहीं। भाई वो तो हर साल वो ऐसे ही बोलते हैं कि पिछले साल से ज़्यादा गर्मी हुई थी। चाइनीज़ सरकार इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा रेगुलेशन करते हैं, जिसको कहते हैं ग्रेट फायरवॉल। तो धीरे धीरे हांगकांग पे भी वो बढ़ा रहे हैं, लेकिन ये सब अपने लिए काम का नहीं। इश्यू अफेक्टिंग इंडियन इंटरेस्ट ऐसा स्पेसिफिक सिलेबस है, तो चाइनीज़ सरकार हांगकांग के ऊपर ज़्यादा फायरवॉल लगाए वो हमारे लिए भाई डोंट वेस्ट टाइम, आगे बढ़ो। Open Skies Treaty, खुले आकाश का समझौता। एक तरफ नाटो समूह और दूसरी तरफ रशिया वाला वॉर्सो समूह। इन दोनों ने अर्ली नाइन्टीज़ में ये Open Skies Treaty साइन की थी, जिसमें एक दूसरे के देश के ऊपर आप अनआर्म्ड एरोप्लेन भेज सकते हैं फोटोग्राफ खींचने के लिए, कि आपको लगता हो दुश्मन देश हमारा ऊपर कोई मिसाइल डेवलप कर रहा है या कुछ नया ट्रूप डिप्लॉयमेंट हो रहा है, वो सब चेक करने के लिए। और एक दूसरे के इलाके में ऐसे अनआर्म्ड एरोप्लेन भेजने की अनुमति थी under this Open Skies Treaty. हालांकि 2020 में अमेरिका ने ये ट्रीटी से हट गया, तो 2021 जनवरी में रशिया ने कहा अब हम भी इसमें से हट रहे हैं। तो प्रीलिम के लिए what is the objective of Open Sky Treaty, तो सिविल एविएशन, नागरिक उड्डयन नहीं है, और ना ही ये है कि आर्म्ड एरोप्लेन, अनआर्म्ड एरोप्लेन हो उससे जाने की सब बातें। अगर किसी व्यक्ति को डेथ पेनल्टी दी गई हो तो सामान्य रूप से उसे, अगर वो बीमार हो तो जब तक उसकी बीमारी सॉल्व नहीं हो जाती उसको डेथ पेनल्टी नहीं देते। लेकिन अमेरिका में एक आदमी को कोरोना था फिर भी उसको डेथ पेनल्टी दी, ये सब ठीक है, काम का नहीं। पेज 18, अमेरिका की एक संस्था यूएस ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव यूएसटीआर, मेन काम है कि अमेरिकन कंपनियों के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की रक्षा न होती हो तो वो सब एक्शन लेते हैं। तो उन्हें पता चला कि भारत की शॉपिंग वेबसाइट स्नैपडील और दिल्ली और मुंबई में अलग अलग शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस में बहुत सारा काउंटरफीट प्रोडक्ट, मतलब नकली टी शर्ट पे नाइकी का लोगो लगाकर या प्यूमो का लोगो लगाकर जो बेचा जाता है वो सब बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उन्होंने नोटोरियस मार्केट लिस्ट में नाम ऐड किया है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ, उसकी बॉस कौन है? मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा। उन्होंने कहा कि भारत ने कोरोना के खिलाफ बहुत ही सख्त और अच्छे कदम उठाए थे वगैरह, लेकिन ये सब उन्होंने स्टेटमेंट दिया वो कुछ काम का नहीं। बाकी वही सब शेयर मार्केट बिजनेस जी के टाइप की चीज़ें कुछ काम की नहीं, आगे बढ़ो। पेज 19 स्पोर्ट्स, ज़्यादातर तो क्रिकेट के ही समाचार हैं, लेकिन उसमें एक चीज़ जानने लायक, ऑस्ट्रेलिया में ये जो अभी मैच हो रही है तो ऑस्ट्रेलिया और भारत दोनों ही के क्रिकेटर ने बहुत ही बुरी फील्डिंग की और बहुत सारे कैच ड्रॉप कर दिए। इससे हमने सबक क्या लेना है? ये भारत के सीनियर प्लेयर्स वो बहुत ज़्यादा हवा में उड़ते हैं कि हमको प्रैक्टिस करने की कोई ज़रूरत नहीं, हम तो सुपरस्टार हैं, हम भगवान हैं, तो हम तो अपने आप ही कैच पकड़ सकते हैं, लेकिन फिर कैच ड्रॉप हो रहे हैं।
उसी तरह UPSC में भी जो दो तीन अटैम्प्ट देते हैं तो फिर एक लेवल ऑफ कंप्लेसेंसी कि हमको सब पता है, हमको कुछ रिवीजन करने की ज़रूरत नहीं, वो तो देख लेंगे पंद्रह दिन पहले, फेल होते हैं प्रीलिम में। एक बार आपने प्रीलिम क्लियर की तो कोई ऐसा गारंटी या अधिकार पत्र नहीं कि नेक्स्ट साल भी आपकी प्रीलिम वापस क्लियर होगी। बहुत सारे लोग मैंने इतने सालों में देखे फेल होते हैं। इवन UPSC टॉपर्स, मान लीजिए 800 लोगों को टॉपर बनाए तो उसमें जो भी 400 से 800 की रैंक में होंगे तो उन सबको क्या वापस हमको IAS/IPS बनाए तो वो सभी में से ज़्यादातर लोग वापस प्रीलिम देते हैं टॉपर बनने के बाद भी, टू इम्प्रूव देयर रैंक। लेकिन उसमें भी मैंने पाया इतने जो भी लोग वापस से प्रीलिम देते हैं उसमें भी बहुत सारे लोग फेल होते हैं। UPSC टॉपर सोचो दूसरी बार प्रीलिम देता है और फेल होता है, क्यों? क्योंकि टॉपर बनने के बाद वो पंद्रह बीस दिन तो इधर उधर न्यूज़पेपर और स्ट्रेटेजी और सक्सेस इंटरव्यू वगैरह में चले जाते हैं, परिवारजन और रिश्तेदारों से मिला, सम्मान समारोह में गया, और फिर थोड़े दिन के बाद प्रीलिम एग्जाम होती है तो पढ़ाई में कुछ ध्यान होता ही नहीं और फेल। तो जो भी सीनियर प्लेयर हैं और जो भी सुपरस्टार है उन सबको आज मेरा ये message, don't be complacent, catch drop नहीं करना, आपने भी तैयारी ठीक से करनी है, वरना ये भारत की टीम की जो हालत है वही आपकी भी हो सकती। तो ये था शनिवार का न्यूज़पेपर।